बिना गैस जलाए, बिना घंटों की मेहनत किए ये सिंपल सी Sol kadhi की recipe बहुत ही झटपट से बनकर तैयार होती है। इस Sol kadhi को सर्व करने के लिए गर्मा गर्म उबले हुए चावल, भुने हुए सूखे बांगड़े के कुछ टुकड़े और थोड़ा सा अचार लगाकर भी सर्व कर सकते हैं। हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Zeenat in the Kitchen में आप सबका बहुत बहुत welcome है। ये हमारी गोवा की ऑथेंटिक recipe है। एक बार इसे जरूर बनाकर ट्राई कीजिए, आप सबको ये बहुत पसंद आएगी। तो चलिए बनाते हैं Sol kadhi. सात से आठ लहसुन की कलियां, पांच हरी मिर्चें। हरी मिर्च को अपने टेस्ट के हिसाब से आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पर पंद्रह से बीस देखिए kokum के कलियां ली है और एक पूरा नारियल टुकड़ों में कट किया हुआ। और नारियल हमें फ्रेश लेना है, पानी वाला, और थोड़ा सा नमक। तो मिक्सर जार में नारियल के कटे हुए टुकड़ों को डाल लेते हैं और इसमें डालेंगे हरी मिर्चें, लहसुन की कलियां और आधा गिलास जितना इसमें पानी डालेंगे और अच्छी तरह इसका फाइन पेस्ट बनाएंगे। इस कढ़ी को बनाने के लिए पानी वाला नारियल ही इस्तेमाल करेंगे तो टेस्ट अच्छा आएगा कढ़ी में, सूखा वाला नारियल इस्तेमाल ना करें। तो इसे अब मिक्सर जार में मैंने अच्छी तरह फाइन पेस्ट बना लिया है। अब छन्नी रखकर बॉल में छान लेते हैं। वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखिएगा और ये recipe आपको अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ ज़रूर शेयर करें। और हाँ, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी करना ना भूलें। इसी तरह सारे नारियल के दूध को जो है अच्छी तरह छान कर अलग कर लेते हैं। आप मुझे Facebook पर भी ज़रूर फॉलो कीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया हुआ है। जब कभी आप ज़्यादा मसालेदार चीज़ें खाकर बोर हो जाएं तो इस recipe को ज़रूर बनाएं। तो यहाँ पर देखिए kokum के कलियों को मैंने पानी में भिगो कर रखा था कुछ देर के लिए। अब ये देखिए इसमें से अच्छी तरह इसका पल्प निकाल कर ना इसमें मिक्स कर देंगे। इस kokum को हमारे यहाँ आमसोल या फिर सोला भी कहा जाता है और इसी को जो है डालने के वजह से इस कढ़ी को Sol kadhi कहते हैं। अब इसमें टेस्ट के हिसाब से नमक डालते हैं और कटा हुआ हरा धनिया डालकर अच्छी तरह मिक्स करते हैं। अच्छी तरह मिक्स कर लेने के बाद आप देख सकेंगे kokum को डालने की वजह से कढ़ी में जो है हल्का सा गुलाबी रंग आएगा। नारियल को पीसते समय बहुत ज़्यादा पानी भी मत डालिएगा, नहीं तो ये जो नारियल का दूध निकलेगा ना ये बहुत पतला हो जाएगा। तो इसे थोड़ा सा गाढ़ा ही रहने दें और एक मीडियम साइज के पूरे नारियल की ये Sol kadhi बनकर तैयार है। इस Sol kadhi को खाने के साथ खा भी सकते हैं या फिर इसे ग्लास में डालकर पी भी सकते हैं। तो कैसी लगी ये सिंपल सी आपको recipe ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.